नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel online study circle पर। दोस्तों, आज से एक नया सेशन स्टार्ट हो रहा है जो कि statick GK का है और ये RRB NTPC के लिए महत्वपूर्ण ये सीरीज चलेगी। तो आज के वीडियो में हमने सिर्फ अभी 20 क्वेश्चन ही रखे हुए हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में कल से आपको ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे। तो statick GK ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है रेलवे के एग्जाम्स के लिए और अन्य सभी एग्जाम्स के लिए, जिसमें भी statick GK तो सभी में आती है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये पूछा गया। तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए ऑप्शन जो यहाँ पर ऊपर नीचे है जैसा कि एग्जाम में दिया जाता है, ठीक है। तो आप सभी ऑप्शन नंबर पे ना ध्यान देकर ऑप्शन पर ध्यान दें, ठीक है। तो गोदावरी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी, यानी दक्षिण भारत की कह सकते हैं इसको, ठीक है। इसकी लंबाई जो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है और ये त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र के निकट महाराष्ट्र से निकलकर दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा गोदावरी। अब यहाँ पर नर्मदा नदी की बात की जाए, नर्मदा की लंबाई तेरह सौ बारह किलोमीटर है, महानदी की लंबाई जो है आठ सौ अट्ठावन मीटर है और कृष्णा नदी की बारह सौ नब्बे मीटर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य पंजाब। दो हज़ार दस ग्यारह के अनुसार पंजाब में शुद्ध बोए के क्षेत्र का 99.60 प्रतिशत सिंचित है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। उसके बाद हरियाणा आता है और उसके बाद मध्य प्रदेश आता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही है वो भी कौन सी है? तो वो इनसेट है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। इनसेट मतलब Indian national satellite system, INSAT इसका फुल फॉर्म होगा। तो बहुउद्देशीय ये है, बहुउद्देशीय स्थिर उपग्रहों की एक श्रृंखला है जो दूर संचार, प्रसारण, मौसम विज्ञान तथा खोज बचाव कार्य के लिए उपयोग में भी लाई जा रही है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो दक्षिण गंगोत्री है अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र है। ये ये भारत का पहला शोध केंद्र है दक्षिण गंगोत्री। इसकी स्थापना 1983 में की गई थी, उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। और उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में ये शोध केंद्र बर्फ में पूरी तरीके से ढक गया था। तो इस कारण से 1989 में मैत्री नामक दूसरे स्टेशन की स्थापना की गई और 2012 में भारती नामक तीसरे केंद्र की स्थापना की गई। तो पहले जो है दक्षिण गंगोत्री पहले स्थापना है, पहले स्थान पर।
अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है? तमिलनाडु के समुद्र तट को हम कहते हैं मालाबार तट, ठीक, सॉरी कोरोमंडल तट। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। कोरोमंडल तट का विस्तार दक्षिण भारत के दक्षिणी प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्व में आंध्र प्रदेश के फॉल्स डीबी बिंदु यानी कृष्णा डेल्टा के पास से तमिलनाडु के केप कोमोरिन कन्याकुमारी तक है ये। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना से जल हरियाणा, पंजाब और राजस्थान प्राप्त करता है। भाखड़ा नांगल ये बांध जो है सतलज नदी पर बनाया गया है और इनसे तीन राज्य हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, इनसे जो है इसको जल प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्ति प्रदान की जाती है? ठीक है, तो ये कौन सा अनुच्छेद है जो राज्यपाल को शक्ति प्रदान करता है? तो ये अनुच्छेद है एक सौ चौंसठ। और एक सौ तिरसठ में राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद, और एक सौ पैंसठ में जो है राज्य महाधिवक्ता और अनुच्छेद एक सौ छाछठ में राज्य सरकार के कार्यों का संचालन का उल्लेख किया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चौंसठ। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से आपको सम्मिलित करना है। एक तरफ उद्गम क्षेत्र दिए, एक तरफ नदी है, ठीक है। तो यहाँ पर सम्मिलित करके मैंने रखे हुए हैं। ब्रह्मागिरी जो है, कावेरी नदी जो है ब्रह्मागिरी पहाड़ियों से निकलती है। झेलम नदी वेरीनाग सोता झरना से निकलती है। कृष्णा नदी महाबलेश्वर से निकलती है और स्वर्ण रेखा नदी जो है छोटा नागपुर पठार से निकलती है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण प्रदान किए गए हैं? तो किस अनुच्छेद के अनुसार प्रदान किए, ये प्रदान किए गए अनुच्छेद पंद्रह का भाग चार और सोलह का भाग चार, इसके अंतर्गत प्रदान किए गए हैं। तो ये दोनों ही आपको याद रखने, पंद्रह और सोलह भाग चार, ठीक है। अनुच्छेद चौदह और पंद्रह जो है, अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समानता और अनुच्छेद पंद्रह में धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म के आधार पर विभेद का प्रतिषेध इसमें दिया गया। अनुच्छेद सत्रह जो है अस्पृश्यता का अंत है। अनुच्छेद अठारह में उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? तो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है ये अनुच्छेद इक्कीस, आर्टिकल इक्कीस, ठीक है। और जो आर्टिकल उन्नीस जो है यहाँ पर वो वाक स्वतंत्रता यानी विषय कुछ अधिकारों का संरक्षण करता है, ठीक है। अनुच्छेद जो बीस है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। अनुच्छेद बाईस कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण को प्रदान करता है ये। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति का अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया था? तो ये किया गया तीन सौ अड़तीस का के अंतर्गत।
अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रिकीकरण प्रजातंत्रीकरण की मांग का संबंध मुख्यतः क्या था? तो इसका संबंध था मुख्यतः सुरक्षा परिषद से। ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रीकरण की मुख्य मांग जो थी वो सुरक्षा परिषद थी। सुरक्षा परिषद के पाँच जो स्थायी सदस्य होते हैं और दस जो है अस्थायी सदस्य होते हैं। अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल जो होता है दो वर्ष का होता है, ठीक है। जो अस्थायी होते हैं इनका दो वर्ष का होता है और स्थायी सदस्य हमेशा बने रहते हैं। स्थायी में पांच सदस्य होते हैं जिसमें कि अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन ये सम्मिलित हैं। भारत के परमाणु सिद्धांत में सम्मिलित है। भारत के परमाणु सिद्धांत में क्या सम्मिलित है? पहल ना करना, एक तरफा प्रतिबंध, न्यूनतम विश्वसनीकरण और उपरोक्त सभी। तो ये सारे सही हैं इसमें। भारत का परमाणु सिद्धांत न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन ऑफ इंडिया का मसौदा पहली बार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड द्वारा 1999 में, अगस्त 1999 में तैयार किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया था? तो ये आरंभ किया गया था पीवी नरसिंह राव के शासनकाल में। इनके शासनकाल में औद्योगिक क्षेत्र, वित्तीय क्षेत्र, कर सुधार, विदेश विदेशी विनिमय, सारे जितने भी क्षेत्र थे इनमें निवेश विशेष ध्यान दिया गया था इनके कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन से राजनीतिक दलों को, कौन जो है राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो भारत का निर्वाचन आयोग जो होता है राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है। चुनाव चिन्ह, आरक्षण व आवंटन, ये आदेश जो हुआ था 1968 के में संशोधन के अनुसार राजनीतिक किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय स्तर, राज्य स्तरीय, क्षेत्रीय दल को मान्यता प्रदान करता है और उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटन करता है भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। भारतीय संविधान का निर्वाचन आयोग जो है इसका अनुच्छेद के आर्टिकल क्या है 324 है, ये आपको याद रखना है, कई बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस समिति आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? तो किस समिति आयोग ने की थी? तो ये की थी अशोक मेहता समिति ने। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अशोक मेहता समिति ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी। नाइनटीन नाइन्टी उन्नीस सौ सतहत्तर में पंचायती राज व्यवस्था पर सुझाव देने के लिए अशोक मेहता समिति ने उन्नीस सौ अठहत्तर में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, ठीक है। अशोक मेहता समिति जो थी वो त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय के स्थान पर द्विस्तरीय इन्होंने द्विस्तरीय प्रणाली को संस्तुत दिया था, ठीक है। और जो बलवंत राय मेहता समिति थी इन्होंने तीन स्त्री के लिए बोला था और अशोक मेहता ने दो स्त्री के लिए बोला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो स्थानीय स्वशासन से संबंधित जो कार्य नहीं है वो है लोक व्यवस्था का अनुरक्षण, ठीक है।
इस लोक व्यवस्था का अनुरक्षण जो है राज्य सरकार से संबंधित है, ठीक है। जबकि जन स्वास्थ्य स्वच्छता का प्रबंधन, सड़कें और पुल, आर्थिक सामाजिक विकास की योजना, अग्निशमन आदि स्थानीय स्वशासन से संबंधित है, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस छह के अंतर्गत पंचायतों की शक्तियाँ प्रदान की गई हैं, जिसमें नगर पालिकाएँ आदि को शक्तियाँ जो है दी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा लोक व्यवस्था का अनुरक्षण, यहाँ पर लोक व्यवस्था का अनुरक्षण होता है ये राज्य सरकार के अंतर्गत आता है, बाकी स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण प्रदान करता है? तो कौन सा आर्टिकल है ये? ये आर्टिकल है दो सौ तैंतालीस डी। ये अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए सीटें आरक्षण प्रदान करता है पंचायती पंचायत के चुनाव में, ठीक, पंचायत पंचायतों में, ठीक है। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ए है, ठीक है, ये ग्राम सभा। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी पंचायतों के गठन तथा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस सी पंचायतों की संरचना का उल्लेख करता है, ठीक है। ए जो है ग्राम सभा का है और बी जो है पंचायतों के गठन और सी जो है पंचायतों की संरचना का उल्लेख करता है। अगला क्वेश्चन है, सेवा के अधिकार की अवधारणा प्रारंभ हुई थी, ये कहाँ से हुई थी? सेवा के अधिकार ये हुई थी ग्रेट ब्रिटेन से। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना पूछी गई तो यहाँ पर टिहरी परियोजना है, सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। टिहरी जो परियोजना है भागीरथी नदी पर स्थित है। ये उत्तराखंड की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। ये भारत का सबसे ऊंचा बांध भी है, ठीक है। अगर भारत का सबसे ऊंचा बांध पूछा जाता है तो टिहरी बांध जो है ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। इसकी कुल क्षमता 2000 मेगावाट है। तो यहाँ पर आज हमने 20 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। नेक्स्ट वीडियो में कल से आपको पचास क्वेश्चन लगभग देने की हम कोशिश करेंगे। तो इससे statick GK का वीडियो चलता रहेगा लगातार जब तक जो है एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हो जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.